देखिए, तकलीफ तो बहुत आता है, लेकिन बिहार सरकार हो या भारत सरकार, सबको तो नौकरी नहीं दे पाएगा, इतना कल कारखाना देश में नहीं खुलेगा।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ।
लेकिन ये जो हमारा कृषि प्रधान देश है, तो इसमें जो हमारा उद्योग और कल कारखाना है तो है, ये रहेगा, तो तब तक हम इसमें लगे रहें।
हाँ। हाँ। हाँ।
और नौजवानों से भी हम आग्रह करते हैं कि इसमें लगे रहो, नौकरी मिल जाएगा तो जाकर नौकरी करना, अगर नहीं मिलेगा तो इसमें लगे रहो।
हाँ। हाँ। हाँ।
और छोटा मोटा जो दस बीस हज़ार पच्चीस हज़ार का जो नौकरी करने जाते हैं बाहर, उससे गांव में अच्छा है।
हाँ।
हम कसों नहीं कमाएंगे, हमारे पोता लोग कमाएगा, ये कमाएंगे, तो हम तीस चालीस हज़ार मंथली इसमें कमा लेते हैं।
हाँ। Jai Hind, वंदे मातरम। मैं बीके सिंह स्वागत करता हूं आपके अपने your voice YouTube channel पे। और दोस्तों आज हम पहुंच गए हैं भोजपुर जिले के पीरो प्रखंड के बरौली गांव में। और इस गांव में आने का रीज़न क्या है, आपको कुछ नए बिजनेस आइडियाज़ कि आप कैसे कर सकते हैं अपना बिजनेस। और उम्र एक नंबर है, उम्र से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अब मैं मिलवाने जा रहा हूं एक बाबा से जिनका उम्र है 79 इयर्स और क्या करते हैं पूरी जानकारी उन्हीं से डिटेल लेते हैं। बाबा प्रणाम।
जी बोला।
बोल रहे हैं कि आपके पास ये कौन सा बिजनेस है, आप क्या-क्या करते हैं, आपका उम्र क्या है, कितना ट्रेनिंग लिया है आपने और कितना आप कमा पा रहे हैं।
देखिए, हमारे यहाँ तालाब है, हम तालाब लगभग दो साल से खुदवाए हैं और इसमें इस जल से खेती करते हैं और खेती में भी इस जल का प्रयोग करते हैं और इसमें मछली भी रखे हैं।
ठीक। हाँ। अच्छा।
तो पर साल हमने दस हज़ार मछली इसमें डाले थे, जिसको हमको लागत खर्च दो हज़ार दो लाख आया था और हमने साढ़े तीन लाख को मछली इसमें बेचा।
अच्छा। हाँ। अच्छा।
डेढ़ लाख मुझे लाभ हुआ, पहली बार था। इन साल हमने डाले हैं सोलह हज़ार, सोलह हज़ार मछली पर साल से लगभग डेढ़ा डेढ़ा से भी अधिक डाले हैं।
अच्छा।
अभी हमारा लक्ष्य है कि इसमें हम तीन लाख रुपया इसमें हम कमाएं और इसमें इसमें आय हमको तीन लाख हो सकता है। और हम मछली पालन से लेकर के साग सब्जी, यहाँ साग सब्जी है, साग सब्जी का खेती करते हैं और धान, गेहूँ, चना, मसूर ये सारे खेती करते हैं। और इसी से हमारे बाल बच्चा परिवार, हमारा जो दो पोता लोग है, एक इंजीनियरिंग में पढ़ता है और एक आई एस सी में, आई एस सी में उसका एडमिशन हुआ है, पटना में लोग रहते हैं।
हम्म।
उसका डेरा खर्चा, उसका शुल्क हम किसान हैं, किसान से देते हैं। हम लोग किसान का है कि किसान का नौकरी जितने हम पढ़ाते हैं अपने पोता को, तो इंजीनियरिंग पढ़ता है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि उनको नौकरी मिलेगा।
हम्म।
लेकिन किसान का जो है, इसको हम लोग सरकार से कहते हैं कि उद्योग का धंधा मिले, लेकिन उद्योग का धंधा मिले या ना मिले, इससे हम खेती से ही उद्योग जैसे उपज कर सकते हैं और हमारे बाल बच्चा के पढ़ने लिखने खाने के लिए कोई कमी नहीं होगा और बेरोजगारी दूर होगी।
हम्म।
ये कोई ज़रूरी नहीं है कि बिहार सरकार या भारत सरकार हमारे बाल बच्चा और लोगों की नौकरी दे देगा, ये कोई संभव नहीं है। लेकिन पढ़ाना ज़रूरी है, डिग्री लेना ज़रूरी है। और ये हमारे पुश्तैनी ज़मीन है, किसान हम हैं, खेती करते हैं, इससे भी हम कमाएंगे तो बाल बच्चा खाने में नहीं बनेगा। मेरा योजना है कि हम आलू सब्जी से लेके केला का, अमरूद का, आम का भी बगीचा लगाए हैं और तिलहन का खेती करते हैं, उससे तेल हो जाएगा। चना के रोपे हैं, उससे दाल का व्यवहार हो जाएगा। उसके बाद ए, सारा हम चाहते हैं कि हमको मार्केट में केवल जाना पड़े तो मार्केट में जाएंगे तो हमको केवल खरीदना पड़े साबुन और जीरा मरीच और कपड़ा और नमक और सारा सामान हमारे घर का हो। हम मार्केट में भी नहीं जाएंगे, हमारे यहाँ कोई आगंतुक आवे तो अपने घर का ही साग सब्जी चावल गेहूँ आटा खिला सकते हैं। इसीलिए किसान आत्मनिर्भर होने के लिए हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने लगे हुए हैं। उसको साक्ष्य करने के लिए, सत्य करने के लिए, बताने के लिए हम प्रगतिशील किसान लगे हुए हैं। और हमको बत्तीस जगह प्रशिक्षण लेने के लिए आज दस बरिस के लगभग में हम बत्तीस जगह प्रशिक्षण लिए हैं। और राष्ट्रपति का जो कृषि रोड मैप है, महामहिम राष्ट्रपति ने, प्रणब मुखर्जी जी ने, और अभी वर्तमान राष्ट्रपति हैं वो भी उनमें हम रोड मैप में गए थे। और रोड मैप में ये दूसरा रोड मैप किसान का चल रहा है, कृषि का, तो दूसरा मैप चल रहा है, तो उसमें हम लोग लगेंगे किसान। और किसान की खर्च अधिक है, आय कम है उसके, फिर भी कोई रोजगार नहीं है, कोई बिजनेस नहीं है, तो इसी से न मिलने वाला है, इसी से न मिलेगा।
आपको मैं बता दूं कि बाबा ने जो जो बताया, उम्र 79 और अपना अनुभव इन्होंने आप, आपको शेयर किया कि कैसे शुरू किया। आपके घर में कितने लोग हैं जो लोग नौकरी करते हैं?
हमारे घर में एक भी नौकरी नहीं करते हैं।
एक सुनने वाली बात है दोस्त, यहाँ पे इनके घर में एक भी आदमी ऐसा नहीं है कि जो नौकरी करता है। सारा चीज डिपेंडेंट है सिर्फ और सिर्फ कृषि के ऊपर, आधुनिक कृषि के ऊपर। और उसी आधुनिक कृषि से ये जो भी कुछ कर पा रहे हैं अपने जीवन, अपने बच्चों को पढ़ाना। आपका कौन इंजीनियरिंग कर रहा है?
और हमारा पोता है, उनका नाम है हिमांशु कुमार।
अच्छा, आपके बेटा नौ, नौकरी करते हैं या बिजनेस?
नहीं नहीं, वो भी खेतिए में है।
सिर्फ और सिर्फ सारे लोग खेती करते हैं। कितना खेती करते हैं आप?
देखिए, हमारे पास तो दो एकड़ खेत है अपना, लेकिन बटाईदारी पर खेती लेकर हम बीस एकड़ खेती करते हैं।
हाँ। अच्छा, तो 20 एकड़ की खेती करते हैं, अपना जमीन सिर्फ 2 एकड़, 18 एकड़ दूसरे की खेती लेके करते हैं, उसी से एक पोता इंजीनियरिंग कर रहा है, पूरा परिवार किसी कृषि में इन्वॉल्व है। अब मैं एक और चीज पूछना चाहूंगा कि ये जो तालाब है, तालाब से कितना इनकम किए आप इस साल में और आगे आप कितना आप उम्मीद कर रहे हैं और आगे क्या है?
डेढ़ लाख रुपया इन साल हमारा मिला था हाँ, जून जून माह में लागत खर्च काट करके।
टोटल इनकम आपका हुआ था, ठीक है, हाँ
और इन साल हमारा लक्ष्य है कि हमको तीन लाख रुपया तालाब से आएगा और मुझे विश्वास है कि ज़रूर आएगा।
जरूर आएगा 3 लाख रुपए। तो इस तालाब का जो साइज है वो कितना है, कितने एकड़ में है ये तालाब?
ये ये तालाब पैंतालीस से पचास डिसमिल ज़मीन में, माने पंद्रह सोलह कट्ठा, पंद्रह को, हाँ।
अच्छा, 45 से 50 डिसमिल, तो लगभग लगभग यही 45, हाँ 15-16 कट्ठा जमीन है और इसी में इनका जो है तालाब है जिससे कि 1.5 लाख इन्होंने कमाया है। एक और चीज पूछना चाहूंगा कि लोग भागते हैं कृषि से, लोग करना नहीं चाह रहे हैं कृषि, या मछली फार्म है, मुर्गी फार्म है, आपका क्या अनुभव है? 79 साल की उम्र में आप कर रहे हैं, आपको कितना तकलीफ आता है इसमें?
देखिए, तकलीफ तो बहुत आता है, लेकिन बिहार सरकार हो या भारत सरकार, सबको तो नौकरी नहीं दे पाएगा, इतना कल कारखाना देश में नहीं खुलेगा।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ।
लेकिन ये जो हमारा कृषि प्रधान देश है, तो इसमें जो हमारा उद्योग और कल कारखाना है तो है, ये रहेगा, तो तब तक हम इसमें लगे रहें।
हाँ। हाँ। हाँ।
और नौजवानों से भी हम आग्रह करते हैं कि इसमें लगे रहो, नौकरी मिल जाएगा तो जाकर नौकरी करना, अगर नहीं मिलेगा तो इसमें लगे रहो।
हाँ। हाँ। हाँ।
और छोटा मोटा जो दस बीस हज़ार पच्चीस हज़ार का जो नौकरी करने जाते हैं बाहर, उससे गांव में अच्छा है।
हाँ।
हम कसों नहीं कमाएंगे, हमारे पोता लोग कमाएगा, ये कमाएंगे, तो हम तीस चालीस हज़ार मंथली इसमें कमा लेते हैं।
हाँ। अच्छा,
और तो हम बाहर काहे के लिए जाएंगे? और हम बड़का इंजीनियर डॉक्टर नहीं बनेंगे, विदेश नहीं जाएंगे, तो हमको करोड़ों रुपया लाख रुपया का नौकरी कहाँ से मिलेगा?
हाँ बिल्कुल सही बात है। अच्छा, ये तो हो गया मछली फार्म। इस मछली फार्म के साथ साथ इससे जुड़ा और कौन सा व्यापार है जो इसके साथ साथ आप कर रहे हैं?
हाँ, देखिए, इस पर है कि हमारे यहाँ देख पीड़ पीड़ जो है ना, तालाब का जो पीड़ है उस पर प्याज का खेती किए हैं।
आइए गाइस, तो हम आपको दिखाते हैं बाबा के प्याज का खेती और पूरा हम अनुभव लेंगे कि एक बिजनेस में कई बिजनेस कैसे किया जा सकता है। यहाँ तो देखिए आपको मैंने दिखाया मछली का जो है यहाँ पे तालाब है और इसमें मछली उपज हो रही है। 1.5 लाख पिछले बार का इनकम है, जस्ट डबल होगा इसका इनकम, 3 लाख रुपए इस साल। अब इसके बाद इसका जो मेड़ है, उस मेड़ के ऊपर इन्होंने लगाया है प्याज, तो शायद यही प्याज है।
हाँ, प्याज,
हाँ, तो ये प्याज हम दिखाते हैं आपको, ये प्याज है, है ना?
जी जी, प्याज का बीज है।
तो, तो प्याज का बीज है और इससे फिर प्याज निकलेगा।
फिर उखाड़ करके और वहाँ रोपे हैं, देखिए वो रोपे हैं, उसको दे सकते।
हाँ, अच्छा, तो ये प्याज का बीज है, इस बीज को उखाड़ा गया है, यहाँ से छोटा है, उसके बाद वहां लगा दिया गया है, वहां पे बड़े प्याज हैं। और क्या क्या है इसके साथ साथ?
इसके साथ प्याज के साथ बगल में है केला, केला और पपीता का किनारे किनारे उसका किनार पर हम पपीता और केला का गाछ लगाए हैं जो होगा।
केला। हाँ।
देखिए वहाँ आलू का भी अथी है, खेती है पेड़ पर आलू का हमने खेती, और उसमें तेलहन है और भंटा, सब्जी में भंटा है, मूली था जो निकल गया, अभी मूली है तो मूली भी निकला, उससे भी आय हुआ, और पपीता का खेती है उससे भी आय हुआ।
अच्छा। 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 हम्म। हम्म।
और आगे हम इसका रणनीति बना रहे हैं, उस आलू को कबाड़ करके इसमें प्याज रोपेंगे और ये लौका, नेनुआ, करेला, भिंडी, ये सारे सब्जी अब लगेगा।
हम्म।
हाँ।
अच्छा, एक चीज़ और मैं पूछना चाहूँगा कि नए लोग इस रोजगार में नहीं आना चाहते हैं, कृषि में कोई जुड़ना नहीं चाह रहा है, आपका क्या अनुभव है? क्या एक नए आदमी, यंग आदमी, जवान आदमी भी सोचता है कि ना कृषि नहीं करना है, तो आप क्या बोलते हैं?
देखिए कृषि तो, कृषि जो है ना, इसमें लागत के अनुमान से आय कम है।
अच्छा।
और लोग चाहते हैं कि हम परिश्रम कम करें और आय अधिक हो।
हाँ। हाँ।
तो ये आय अधिक नहीं होगा तो आय अधिक होने वाले कृषि में है, वो है पपीता का खेती। उसमें अगर है कि हम 100% खर्च किया तो उसमें 70% 80% लाभ होता है पपीता में। पपीता के गाछी लगाने के बाद कोई खर्च नहीं है, लेकिन मार्केट उसका कम है।
अच्छा। अच्छा।
केला है, केला में भी लागत 10% है और 90% उसमें लाभ है। लगा जा, लग जाने के बाद केला में और उसका बिक्री है मार्केट में, केला 20 रुपये किलो, 20 रुपये दर्जन बिक जाता है।
हाँ।
और पपीता में आय नहीं है। गोभी है, गोभी का भी बिक्री है, आलू भी बिक जाएगा, साग सब्जी भी यहाँ हमारा यहीं पर बिक जाता है। किसान को हर रोज़ कम से कम 500 से 1000 रुपया आना चाहिए।
हाँ।
जिस किसान को बगली में 1000 रुपया नहीं आएगा तो भिखार हो जाएगा, उसको खाने के लिए बाल बच्चा मरेगा।
हाँ।
लेकिन उसके लिए रोज़ आय आने वाला konn sa business है भाई?
हाँ।
तो रोज़ आय आने वाला है सब्जी है, मछली है, तालाब से मछली निकाल कर हम रोज बेच सकते हैं, उसका मार्केट है।
हाँ। अच्छा, एक एक प्रश्न मेरा और भी है कि ये जो मछली है, सब्जी है, इसको फिर वापस आपको बाजार में लेके जाना पड़ता है या यहीं से बिक जाता है?
नहीं, थोक विक्रेता लोग यहीं आते हैं, हम मार्केट में नहीं जाते हैं।
अच्छा।
यहीं पर जो हमारे गांव में दुकान है वो आकर यहाँ से ले लेते हैं।
हम्म। सब्जी वो लोग यहाँ से आके ले जाते हैं, यानी कि सब्जी उगाई है, आपको बेचने का चिंता नहीं, बिक जाएगा।
हाँ हाँ, नहीं नहीं नहीं, सब्जी आ जाता है, सब्जी का व्यापार है, सब्जी में 70-80% खर्च होता है और 20 से 25% उसको लाभ होता है, लेकिन उसका मार्केट है, एक भी तकना नहीं पड़ता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लोग गांव से लेके जवार से लेके पीरो बाजार मार्केट के व्यापारी लोग आते हैं और ठेला से लेकर के टेम्पू पर लेकर चले जाते हैं, मार्केट में बेचते हैं।
अच्छा।
एक चीज़ और पूछूंगा, आप, आप जैसा कि बता रहे थे कि 2 एकड़ आपका अपना ज़मीन है, 18 एकड़ आप दूसरे का ज़मीन लेके करते हैं, मछली फार्म है, पपीता का खेती है, आलू का खेती है, प्याज आप उगा रहे हैं।
जी जी।
सालाना आप इन पूरे खेती को मिला दिया जाए, आपका खर्चा काट के कितना आप बचत कर पाते हैं सालाना?
देखिए, इसमें जितना लागत है ना, उसको हम काट करके देखते हैं तो हमारा पोता लोग पढ़ता है पटना, तो उन लोगों को किराया फीस शुल्क लेके लगभग दो लाख रुपया साल में लगता है।
हाँ। हम्म। अच्छा।
और एक लाख रुपया हम लोगों के घर खर्चा है, तो तीन लाख रुपया जो लाभ है वही ना उसमें हम खर्च करते हैं।
हम्म। हम्म।
और इसमें हम लोग किसान को ग्यारह हज़ार से तेरह हज़ार तक उसको व्यय करते हैं, देते हैं नगद पैसा, तो हमको एक साल खेती करने के लिए देता है, तो उसमें हमको चार पाँच लाख लग जाता है।
हम्म। हम्म।
तो हमने पूंजी लगा दिया लगभग दस लाख रुपया।
हम्म।
दस लाख रुपया से हमको अभी मार्केट हमको लाभ हो रहा है चार लाख, चार लाख सालाना लाभ हो रहा है।
अच्छा। हाँ।
लेकिन इन साल हमारा बजट है कि हमको ये आय और बढ़े,
तो कितना आय हो जाएगा?
इन साल हमको है कि छः सात लाख रुपया मिले।
6-7 लाख। तो आप दोस्तों एक चीज ध्यान रखिए कि 10 लाख रुपए इनका इन्वेस्टमेंट, लेकिन वो पहले तो नहीं ना है, इन्वेस्टमेंट पहले नहीं ना है, धीरे धीरे करके है ना वो तो।
हाँ, धीरे धीरे धीरे।
तो वो 10 लाख रुपए इन्होंने लगाया है धीरे धीरे करके, और इसमें 2 एकड़ ही इनका अपना जमीन है, 18 एकड़ जमीन जो है दूसरे का लिया हुआ है, क्योंकि उनको भी पैसा देना पड़ता है जिससे जमीन ले रहे हैं। तो 10 लाख लगा के 4 लाख रुपए का इनकम, यानी कि 40% का इनकम इनको 10 लाख लगा के, यानी सालाना 40% का रिटर्न कोई भी बिजनेस करेंगे बड़ा आसान नहीं होता है, आसान ये भी नहीं है। एक चीज़ और बताऊंगा कि अब इनका कहना यह है कि 10 लाख तो लगाया है इन्होंने, लेकिन इस बार वो इनकम होगा 6 से 7 लाख, यानी 60 से 70% का प्रॉफिट इनके इस बिजनेस से आएगा। जो लोग भागते हैं खेती करने से, जो लोग भागते हैं किसानी करने से, उन सबके लिए एक सबक है। आपका उम्र है 79, 79 की उम्र में आप कर रहे हैं, तो एक युवा व्यक्ति वो बोलता है कि बहुत तकलीफ है, तो आपको तकलीफ कितना आता है?
हमको तकलीफ नहीं आता है, इसलिए कि हम व्यायाम एक तरह का करते हैं।
हम्म।
हम प्रतिदिन कुदाल चलाते हैं और एक घंटा इसमें खटते हैं, हम टहलते नहीं हैं।
अच्छा। हाँ।
इसी में टहल करके परिश्रम करके जो हमको रोड पर टहलने का मिलेगा वो अपने पार्क में और कृषि कार्य में ही लग करके साग सब्जी में लग जाते हैं, हमको व्यायाम कर हो जाता है।
हम्म। हाँ। हम्म। अच्छा।
जिसमें व्यायाम से डॉक्टर ने मुझे बताया, एक मित्र डॉक्टर हैं, तो उन्हें कहा कि शुगर का रोगी बगैर व्यायाम से नहीं ठीक होगा, उसका लिए कोई दवा नहीं है।
हम्म।
गैस का रोगी बगैर व्यायाम से नहीं होगा। तो हमने कृषि में ही लग करके और कृषि से ही व्यायाम कर लेते हैं और मैं तंदुरुस्त हूँ।
हम्म। अच्छा।
अभी चार किलो पाँच किलो खूब बढ़िया से हम चल लेता हूँ, कोई कठिनाई नहीं।
अच्छा। तो दोस्तों आपको मैं बताना चाहूँगा कि बाबा से हमने बात किया है, सारा जानकारी आपको मिला होगा। 79 इयर्स एज है, अपने किस तरीके से बिजनेस कर रहे हैं और कितना कमा पा रहे हैं, आप लोग सोच सकते हैं, समझ सकते हैं। अगर ये कर सकते हैं आप एकदम 100% कर सकते हैं। जहां चाह वहां राह। ट्रेनिंग आपने कहां से लिया था इस मछली फार्म का और ये सारे बिजनेस का?
मछली फार्म का हमने कृषि विभाग से लिया था।
हाँ।
वो लोग कैंप लगाए हैं, सकड्डी में भी लगा है, विक्रमगंज में भी लगा था और आरा में भी लगा है।
हाँ। अच्छा। हाँ।
तो वहाँ भी हम जाते हैं। अभी बामती में हम ट्रेनिंग लिए थे, इसी व्यापार पर हो रहा था कि कौन सा व्यापार हो, कैसे लगाया जाएगा।
अच्छा। हाँ।
उद्योग विभाग का भी पदाधिकारी बताए और सर कृषि विभाग का भी पदाधिकारी लगाए।
हाँ।
तो आज से हम एक माह पहले बामती पटना में है, जो भारत सरकार के अथी है, उसी में हमने जाकर भी ट्रेनिंग लिया।
हाँ। अच्छा।
सब में ट्रेनिंग लेते हैं और कहीं भी जाते हैं, जाकर देखते हैं, घूमते हैं। बत्तीस जगह हमने घूमा है। धान का खेती हो तो उसको छः महीना पर उसका आय होता है, गेहूं का छः महीना पर आय होता है, साग सब्जी तीन महीना में फलने लगता है, पपीता है सो पाँच महीना में फल देता है, केला का फल लगता है एक साल में, <clears throat> उसमें हम लगाते हैं।
अच्छा। हाँ। हाँ। हाँ।
लेकिन साग सब्जी वाला और पशु भी हम रखे हैं, उससे भी हमारा आय होता है। गाय भैंस है तो गाय भैंस का दूध से प्रतिदिन आय होता है और साग सब्जी से प्रतिदिन आय होता है।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो किसान सुखी अगर रहना है तो साग सब्जी का और पशु का ही खेती करना बहुत ज़रूरी है। और अधिक लाभ लेना है तो धान गेहूँ चावल है, लेकिन उसका छः महीना का रहता है, छः महीना पर हमारा पैसा रिटर्न आएगा।
हाँ, हाँ।
तो छः महीना आता है तो छः महीना तो हम पैसे बिना तरस जाएंगे। इसलिए किसान को हर चीज़ का खेती करना चाहिए। और हमको मार्केट में जाना नहीं हो, मार्केट के लोग हमारे घर में आवें, हम उनको खिलाएंगे, हम उनको देंगे।
हम्म, हम्म।
हमारे प्रधानमंत्री जी ने बोले थे कि किसान के साथ कृषि पदाधिकारी लोग, कोऑर्डिनेटर लोग आरी आरी घूमेगा। हम लोग देखे हैं कि अब किसान कोऑर्डिनेटर, डीओ साहब हैं, बीओ साहब हैं, सारा लोग आकर खेत में घूमते हैं और खेत में बताते हैं, देखते हैं। वैज्ञानिक लोग भी आते हैं। अभी अभी आरा के वैज्ञानिक लोग आए थे यहाँ देखने के लिए और पूछने के लिए कि आपको कैसे आमदनी है, जो आप आज पूछ रहे हैं, वो भी इसी प्रश्न को पूछने के लिए मेरे पास आए थे आज से एक महीना पहले। नीलेश जी हैं और सचिता बाबू हैं, दोनों आदमी वैज्ञानिक है आरा के वीके का। तो वो लोग दोनों आदमी आए थे और हमको बताया जहाँ दिक्कत होती है तो फ़ोन से उन लोग से पूछ लेते हैं।
अच्छा, तो गाइस इस VIDEO में हमने आपको एक नहीं एक के साथ कई बिजनेस और कृषि से रिलेटेड कई बिजनेस बताया है। बाबा ने अपना अनुभव शेयर किया है, आप लोग कैसे ट्रेनिंग लेके कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, कितना इनकम है, कैसे आप कर सकते हैं, इसको करने के लिए क्या-क्या आपको दिक्कतें आ सकती हैं और किस तरीके से आप अपने आप को मैनेज कर सकते हैं, कितना कमाई, सारा कुछ आपको बताया गया है। अगर इस तरह का बिज-, बिजनेस आइडिया आपको पसंद आ रहा है तो VIDEO को लाइक करिएगा, शेयर भी करिएगा उन लोगों को जिसको इस तरह के बिजनेस आइडियाज़ की ज़रूरत है, या जो लोग कृषि से भाग रहे हैं या जो लोग कृषि में घुसना चाहते हैं लेकिन उनके पास आइडिया नहीं है कितना इनकम होगा, तो उन लोगों तक शेयर करिएगा।
और सब्सक्राइब भी करिए चैनल को। मिलेंगे अगले VIDEO में और अगले VIDEO मिलने से पहले मैं बोलूँगा आपको thank you, bye bye, Jai Hind.